अस्सलाम वालेकुम। आवाज़ चेक करें, आ रही सबको? जी, तो स्क्रीन चेक करें, वो भी मैंने आपके साथ शेयर की है, चेक कीजिएगा ज़रा। एवरीथिंग इज़ ओके? जी, स्क्रीन चेक करें ज़रा। बस जी, सरबाज खान, आज़म, काजी आबिद और तैयब। चलें ठीक है जी। सो आज बात करेंगे मैथमेटिक्स का ही हमारा टॉपिक है और हमारी बात होगी जी time and work के ऊपर। Time and work इस तरह का कॉन्सेप्ट है कि जो तकरीबन आपको नज़र आता ही रहेगा हर जगह पे, चाहे आप कोई भी पेपर देने चले जाएं, वन पेपर, इवन आप वन पेपर ना भी दें, आप सी एस एस का वो जनरल साइंस एंड एबिलिटी का जो पेपर है उसमें भी देखें, और बाज़ औक़ात पी एम एस में भी आपको आ, कहीं ना कहीं ये ये कॉन्सेप्ट आपको मिल जाता है, ऑल्दो कि वो क्वेश्चन पी एम एस में इस तरह का नहीं आता, लेकिन important Concept आज का मैं कहूँ अगर मैथमेटिक्स में सबसे जो इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो आपका यही time and work है। अब time and work को सीखने का बड़ा आसान सा तरीका है, तो मेरा वैसे ही बड़ा आसान तरीका है इसको समझाने का, तो मेरा ख्याल है बड़ी इजीली आप लोग इसको अंडरस्टैंड भी कर लेंगे और आप लोग इसकी प्रैक्टिस भी कर लेंगे। सो स्क्रीन आपके साथ विजिबल होगी आई थिंक। और बात करते हैं जी आज time and work के ऊपर। लेक्चर नंबर मेरा ख्याल हमारा मैथमेटिक्स के ऊपर फोर लेक्चर है। अच्छा, इससे पहले देखिए ज़रा, बिफोर के हम क्वेश्चन को सॉल्व करें और इसका मेथड देख, देखें कि हमने कैसे सॉल्व करना है, हमें एक और नई चीज़ देखनी चाहिए। वो नई चीज़ ये है कि ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट है, ये time and work है। जस्ट अ मिनट, जी। तो time and work एक कॉन्सेप्ट है, इसको हमने कैसे लेके चलना है और कौन सा सादा सा तरीका है कि आपके सारे के सारे क्वेश्चंस इसी की मदद से सॉल्व हो जाएं, आपको बार बार कोई हर क्वेश्चन के लिए कोई नया तरीका कार ना ढूंढना पड़े, कोई नया मेथड ना आपको ढूंढना पड़े। तो उसके लिए सादा सा कॉन्सेप्ट आपके सामने रखूंगा, एक लाइन में इसका आंसर है, आप लोग बड़ी आसानी से इसको डील कर लेंगे। लेकिन यहाँ पे जो मेन मसला होगा जब आप इस कॉन्सेप्ट को पढ़ेंगे, इसमें सिर्फ एक हर्डल है। अगर आपको उस हर्डल के बारे में पता चल गया, आप लोग उसको अंडरस्टैंड कर गए हैं, तो मेरा ख्याल है कि आपका ये कभी भी time and work का कॉन्सेप्ट कब वो चाहे एक वेरिएबल आ जाए, दो आ जाए, चार आ जाए, दस आ जाए, आप बड़ी इजीली उसको जो है वो सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन शर्त ये है कि आपको इनके बारे में पता चल जाए ये क्या होते हैं। आज इसके बारे में डिस्कशन करेंगे और इंशाल्लाह आपको ये सारी चीज़ें बड़ी डिटेल के साथ समझ आ जाएंगी। ठीक है जी। ये नीचे को एरो, ये दो एरोज हैं, एक ऊपर एरो है, एक नीचे एरो है। ये क्या होते हैं इसकी डिस्कशन होगी और आपका सारे का सारा time and work का कॉन्सेप्ट कंप्लीट हो जाएगा। इसमें देखें क्वेश्चन किस तरह के आते हैं। पहले तो आप चाहे PPSC की बात कर लें, आप FPSC की बात करें, आप एनटीएस की बात कर लें, आप कोई भी टेस्टिंग एजेंसी जिसने वन पेपर लेना है और मैथमेटिक्स का कोर्स उसमें शामिल है, उसमें ये पेपर, ये क्वेश्चन, ये कॉन्सेप्ट आपको ज़रूर मिलेगा। ठीक, time and work. अब ये time and work होता क्या है? Time and work का कॉन्सेप्ट इस तरह है कि जैसे नीचे आपके सामने एक क्वेश्चन भी आया हुआ है, आप लोग अंडरस्टैंड भी कर चुके हैं मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी वो लोग जो जिनको नहीं पता इसके बारे में, वो इस तरह होता है कि बात का क्वेश्चन आता है जी, आठ बंदे थे और एक घर बनाना था, वो तीस दिनों में बनाया उन्होंने। आठ मजदूर ये मिस्त्री लगाए, उन्होंने तीस दिनों में एक घर बना दिया। अब ये बताएं कि हमने वो मजदूर और मिस्त्री जो है ना वो सत्रह कर दिए, अब बताएं कितने दिनों में घर बनेगा। ये सादा सा कॉन्सेप्ट है। इसके बारे में आ, बहुत सारे लोग तो जानते होंगे कैसे इनको टैकल करना है, कैसे सॉल्व करना है इन क्वेश्चंस को, लेकिन मोस्टली लोग जो है ना वो इससे खौफजदा होते हैं क्योंकि उनको इसकी जो इसके दरमियान जो सिमेट्री कायम करनी होती है उनके बारे में नहीं पता चलता उनको। सो हम उसकी बात करेंगे। अब देखिए सॉल्व करने का बड़ा आसान सा तरीका है। एक तरीका ये है कि आप सबसे पहले इसके जो नाउन्स हैं, जो इसके नाउन से मुराद मेरी ये है, या जैसे यहाँ पे if Abid works for eight hours a day, ठीक है, कितने आवर्स? एट आवर्स। यहाँ पे लिखें आवर्स, आवर्स, और उसके नीचे लिखते हैं एट, ठीक है, eight hours a day. He can complete his work in six days. एक दिन में आठ घंटे काम करता है और वो काम, वो कोई भी काम हो सकता है, वो किताब पढ़ना हो सकता है, वो घर बनाना हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है।
लेकिन वो काम जो है वो कितने दिनों में ख़त्म करता है, वो काम ये ख़त्म करता है जी छः दिनों में, ठीक है। सो यहाँ पे देखिए एट आवर्स अ डे, एक दिन में आठ घंटे काम करता है, और ये कितने दिन तक ये काम चला चलता है इसका, ये तकरीबन सिक्स डेज तक चलता है। सो यहाँ पे दूसरा वेरिएबल जो मैं लूँगा वो मैं डेज का ले लूँगा। यहाँ पे एट आवर्स थे तो आवर्स का वेरिएबल ले लिया, यहाँ पे सिक्स डेज थे तो डेज का वेरिएबल ले लिया। सो दो वेरिएबल आपने अभी तक ले लिए हुए हैं। अब देखते हैं फर्दर इसका क्या क्वेश्चन क्या है। वापस आए ज़रा, क्वेश्चन ये है जी इसका कि आप लोग ये बताएं how many hours, how many hours a day should he work if he wants to finish his work in four days. अगर वो अपना जो काम छः दिनों में उसने आठ घंटे लगा के काम किया है तो वो छः दिनों में ख़त्म किया उसने। अब वही काम वो चाह रहा है कि मैंने चार दिनों में ख़त्म करना है, तो बताएं कितने घंटे लगेंगे। ठीक है, ये वही बात है कि जैसे आठ मजदूर या मिस्त्री जो है वो सात, तीस दिनों में काम करते थे, एक घर कंप्लीट करते थे बनाना, तो अब वो मजदूर जो है ना वो चेंज हो चु-, हो चुके हैं, वो सत्रह हो चुके हैं, तो अब बताएं कितने दिनों में घर बनेगा। सो सेम कॉन्सेप्ट है कि आपका एक बंदा जो था वो आबिद था, वो असलम था, वो अकबर था, वो एक्स वाई जी था, कुछ भी था, वो आठ घंटे पर डे के हिसाब से काम करता था और छः दिनों में काम कंप्लीट किया उसने। फॉर एग्जांपल हम इसका काम रख लेते हैं कि उसने कोई बुक रीड करनी थी तो रीडिंग, रीडिंग वाला जो काम था उसका, उसने वो छः दिनों में कंप्लीट किया। ठीक, अब वो चाह रहा है कि चार दिनों में कंप्लीट करे, तो बताइए कितने आवर्स उसको लगेंगे। सबसे पहले ये जो कॉन्सेप्ट था एरोज वाला, इसको समझ लें। मैं यहाँ पे लगाने लगा हूँ, आप लोग ऐसे ही लगाएंगे और कभी आपका क्वेश्चन जो है वो ड्रॉप नहीं होगा, वो चाहे एक वेरिएबल्स में हो जाए। ये, ये मैं क्या बात कर रहा हूँ, एक वेरिएबल्स दो वेरिएबल्स, वो बात करते हैं इसके ऊपर आगे जाके। अभी फ़िलहाल सादा सा कॉन्सेप्ट है, छोटा सा क्वेश्चन आपके सामने है, आप लोग इजीली जो है वो इसको आ, कर सकते हैं जी। सो वापस आए, ये कॉन्सेप्ट ऑफ एरोज क्या होता है। कॉन्सेप्ट ऑफ एरोज में अब देखें यहाँ पे आ, आपका ये जो है ना, जिसके मैंने क्वेश्चन मार्क लगाया यहाँ पे, जस्ट अ मिनट मैं ज्वाइन करवा दूं, जहाँ पे भी आपका क्वेश्चन मार्क होगा वो जब कभी भी हो, आपने हमेशा उसको एक्स के साथ रिप्लेस करना है। एक्स से रिप्लेस करने का मतलब यहाँ पे ये है कि आपने इसको फाइंड आउट करना है। ठीक है, एक्स से मुराद मेरी ये नहीं कि आपने हमेशा एक्स ही रखना, कुछ भी रख सकते हैं आप, उसको Y X Y Z A B C कुछ भी रख लें। सो एक वेरिएबल रखेंगे जिसको हमने फाइंड आउट करना है। हम मैंने रख दिया इसको एक्स, ठीक है, एक्स। अच्छा, जिसमें एक्स होगा, जिस वेरिएबल में एक्स होगा, उसका हमेशा एरो जो है वो नीचे से ऊपर की तरफ लगेगा। ये हमेशा आपने ऐसे ही लगाना है, जिसमें भी एक्स आएगा उसका एरो नीचे से ऊपर की तरफ। ठीक है, अच्छा, ये जो डिसाइड करना होता है ना दूसरी साइड पे, या तीसरा वेरिएबल आ जाता है या यहाँ पे चौथा वेरिएबल आ जाता है, इनको डिसाइड करना बड़ा मसला होता है। यहाँ पे लोग गलती करते हैं। यहाँ तक तो ठीक है, सबको आता है कि नीचे वाला जहाँ पे भी एक्स होगा तो उसका एरो जो है वो ऊपर को लगेगा। अब इस एरो का क्या मतलब है ये भी आपके सामने रखूंगा कि ऊपर नीचे का मतलब क्या होता है। अब देखिए फॉर एग्जाम्पल आठ घंटे काम करता था, छः दिनों में काम कंप्लीट किया, ठीक है। अगर मुझे बताएं कि वही काम, for example reading a book, एक बुक को रीड करना है, वो एक काम है, वो मैं आठ घंटे पढ़ता था तो इस एक किताब को मैंने छः दिनों में ख़त्म कर दिया। अब मैं चाह रहा हूँ कि दिन मेरे जो है ना वो कम हो जाएं। जैसे आपको नज़र आ रहा है कि छः से दिन कितने हो गए, चार कम हुए, तो क्या ख्याल है मुझे ज़्यादा घंटे पढ़ना पड़ेगा या थोड़े घंटे पढ़ना पड़ेगा? आप लोग क्या कहते हैं ज़रा कमेंट सेक्शन मुझे बताएं ताकि अंदाज़ा हो कि आप लोग मेरी बात को फॉलो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। छः दिन थे, आठ घंटे पढ़ता था, अब चार दिन है, तो क्या ख्याल है ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा या कम पढ़ना पड़ेगा उसको, बताइए ज़रा। डेफिनेटली उसको ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है जी, मोर। अब इसमें देखिए, देखिए अगेन वापस आए ज़रा उसी कॉन्सेप्ट पे। अगर आपको इस चीज़ की समझ आ गई, आपके लिए ये time and work का कॉन्सेप्ट तो प्रॉब्लम कभी भी क्रिएट नहीं करेगा, लेकिन बशर्त ये है कि आपको इसकी समझ आ जाए, ये एरोज लगाने समझ आ जाएं। जिस दिन एरो लगाने आपको समझ आ गई, डेफिनेटली आप आसानी से उसको कर जाएंगे। सो आपको अंदाज़ा हो चुका है कि अब उसको ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा। देखें यहाँ पे काम बढ़ रहा है उसका, मतलब पहले आठ घंटे पढ़ता था, अब शायद मे बी उसको दस घंटे, बारह घंटे, चौदह घंटे पढ़ना पड़े, लेकिन एक साइड पे घंटे बढ़ रहे हैं, आवर्स बढ़ रहे हैं, ठीक है, आठ से दस हो सकते हैं, अभी पता नहीं कितने होंगे, बारह हो सकते हैं, चौदह हो सकते हैं, मतलब बढ़ रहे हैं, आठ से ऊपर जा रहे हैं। दूसरी साइड से देखें, दूसरी साइड से पहले डेज ज़्यादा थे, डेज बढ़ नहीं रहे, डेज कम हो रहे हैं, ठीक है। एक साइड से एक क्वांटिटी इंक्रीज हो रही है और दूसरी क्वांटिटी डिक्रीज हो रही है, इसको हम कहा करते हैं इनवर्स प्रोपोर्शन, ठीक है। एक आपने पढ़ा होगा कॉन्सेप्ट डायरेक्टली प्रोपोर्शन, प्रोपोर्शन, ठीक है, और दूसरा कॉन्सेप्ट इसका होता है इनवर्स प्रोपोर्शन। अब इनवर्स प्रोपोर्शन क्या होता है? इनवर्स प्रोपोर्शन का मतलब ये होता है कि अगर एक क्वांटिटी बढ़ रही है तो दूसरी क्वांटिटी डिक्रीज हो रही है। यही सेम कॉन्सेप्ट है हमारा, हमारे आवर्स बढ़ रहे हैं तो उसके मुकाबले में हमारे डेज कम होते जा रहे हैं। सो ये है मेन कॉन्सेप्ट आपका इनवर्सली प्रोपोर्शन का। और डायरेक्टली, डायरेक्टली प्रोपोर्शन क्या होता है आगे जाके देखेंगे उसमें। डायरेक्टली प्रोपोर्शन ये होता है कि आपका एक क्वांटिटी बढ़ रही है तो दूसरी भी बढ़ जाए। अब क्वेश्चन देखेंगे जाके आगे आपको समझ आ जाएगी कि वो फिर कैसे करेंगे। अगर ऐसा कॉन्सेप्ट है इनवर्सली प्रोपोर्शनल का, तो फिर आप क्या करेंगे, फिर आप ये करेंगे कि जिसका एरो अगर एक का ऊपर को लगाया है तो डेफिनेटली आपको दूसरा जो एरो है वो उसके ऑपोजिट लगाना है, उसको नीचे को लगाएंगे, क्योंकि इसका एरो ऑलरेडी जैसे मैं मेंशन कर चुका हूं कि जहां पे एक्स होगा उसका एरो तो हमेशा नीचे से ऊपर की तरफ लगेगा। अब ये नीचे से ऊपर लग गया, अब एक क्वांटिटी बढ़ी है, दूसरी कम हुई है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है ये कॉन्सेप्ट, इनवर्सली प्रोपोर्शन, ठीक। अब आपका ऐसे करेंगे कि ये एरो इसके ऑपोजिट लगेगा, ठीक है। दोबारा ये एरो हमेशा आपका नीचे से ऊपर की तरफ लगेगा, लेकिन इसके ऑपोजिट देखें, अगर कॉन्सेप्ट है इन्वर्सली प्रोपोर्शन का तो फिर ये आपका हमेशा एरो उसके बरअक्स लगेगा। अगर ये ऊपर नीचे से ऊपर को लगा तो डेफिनेटली आपका जो दूसरा एरो है वो उसके बरअक्स ऐसे लगेगा कि नीचे को लगेगा वो, ठीक है। अब ये एरो का मतलब क्या था? एरो का मतलब ये है कि जहां पे एरो की टेल है उसको ऊपर लिख लें, एक्स ओवर एट, ये टेल थी इसलिए मैंने एरो को एक्स को ऊपर लिख दिया। अब इसकी तरफ टेल है सिक्स की तरफ, तो मैं लिख दूंगा is equal to six over four, ठीक है, is equal to six over four. अब क्या करेंगे, आपको बेसिक अलजेब्रा, बेसिक मैथमेटिक्स के बारे में पता है कि जब आपके सामने इक्वेशन आ जाए एक, जैसे एक्स ओवर एट है, x over eight is equal to six over four, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? एट आपका दूसरी साइड पे जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हम इसको करेंगे x is equal to six over four multiplied by eight, four one ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट, टू को सिक्स से मल्टीप्लाई किया तो आपके पास आ गया ट्वेल्व। सो बारह दिन चाहिए, सॉरी बारह घंटे चाहिए उसको चार दिन में काम ख़त्म करने के लिए। अगेन वापस आए इसी कॉन्सेप्ट पे, क्योंकि ये बड़ा बेसिक कॉन्सेप्ट है। अगर आपको इसकी समझ आ गई तो डेफिनेटली आप सब, सब कुछ कर जाएंगे, चाहे आपको एक वेरिएबल मिल जाए, दो मिल जाए, दस मिल जाए, आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। और यही मेन कॉन्सेप्ट है आपका मैथमेटिक्स का। अगर आपने, चाहे वो PPSC की प्रिपरेशन करें या FPSC की करें, जिस, जिसकी मर्जी करें, किसी भी वन पेपर की, तो उसमें ये आपको बड़ा हेल्पफुल रहेगा। अगेन वापस आए, दो वेरिएबल्स थे हमारे पास, एक आवर्स का, एट आवर्स अ डे, एक आदमी था जिसका नाम था आबिद, वो आठ घंटे काम करता था एक दिन में, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे लिख दिया आवर्स, कितने hours? Eight hours. He can complete his work in six days, कितने डेज? सिक्स डेज, सिक्स डेज, ठीक। हाउ मैनी आवर्स, आपको पता चल गया यहाँ पे क्या फाइंड आउट करना है, हमने करना है आवर्स को फाइंड आउट, तो यहाँ पे एक्स लिख दें। Should he work if he wants to finish his work in four days, अगर वो अपना काम फोर डेज में ख़त्म करना चाहता है तो बताएं कितने घंटे काम करेगा। इसका तो मैंने मेंशन किया हुआ, जहां पे एक्स है उसका नीचे से ऊपर को लगा दें एरो, इसका डिसाइड करना होता है। अब देखें आठ घंटे छः दिन, मतलब आठ घंटे जब काम करता था छः दिनों में ख़त्म किया। अब दिन कम हुए हैं, इसका मतलब जब दिन, दिन कम होंगे उसको आवर्स को बढ़ाना पड़ेगा, ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा। अगर वो चार दिन में ख़त्म करना चाहता है अपनी बुक को तो फिर उसको आवर्स को बढ़ाना पड़ेगा डेफिनेटली। फिर इसके बरक्स लगेगा, इसके इसका उल्टा लगेगा। आप देखेंगे ये नीचे से ऊपर को लगा है, वो ऊपर से नीचे को लग जाएगा, ठीक है। यही कॉन्सेप्ट है इसमें कि आपका ये एरो कैसे लगेंगे? एरो आपके लगने हैं जी ऐसे। अगर आपको इसकी समझ आ गई है तो ठीक है, अगर नहीं लगी तो अगेन आपको रिकॉर्डेड लेक्चर मिल जाएगा। रिकॉर्डेड लेक्चर में ज़रा सोच समझ के इसको दोबारा सुने, एक दफ़ा, दो दफ़ा, दस दफ़ा। ये मेन कॉन्सेप्ट है। अगर आपको इसकी समझ आ गई, आपका time and work वाला कॉन्सेप्ट कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। फर्दर आज जैसे मैंने मेंशन कर दी है कि जिसकी तरफ टेल है आपकी, जिस वेरिएबल की तरफ टेल है उस वेरिएबल को ऊपर रखेंगे, ठीक है। नॉमिनेटर और डिनोमिनेटर आपको याद होगा कॉन्सेप्ट, लेकिन फिर फिलहाल आप नॉमिनेटर और डिनोमिनेटर छोड़ें, आप ऊपर नीचे कर लें। ऊपर रखेंगे जी एक्स को और नीचे रखेंगे एट को, ठीक है। और इज इक्वल टू इसकी तरफ टेल है सिक्स की तरफ, तो सिक्स को रखें ऊपर और फोर को रखें नीचे। और फर्दर आप इसकी कैलकुलेशन जैसे मैंने ऑलरेडी की है तो आप लोग ऐसे इसकी कैलकुलेशन कर सकते हैं। बताइए ज़रा मुझे, एवरीथिंग इज ओके फाइन? आप लोग समझ पाए हैं जो मैं कहना चाह रहा था यहाँ पे? चलें जी ठीक है। हफ्सा, मोहम्मद अलीम, बाकी लोग सो रहे हैं, मोहम्मद आदिल इनके भी आ गए हैं थंब शंब। चलें ठीक है। मोहम्मद आदिल ज़रा फ्री में थंब है, इतने ना दिया करें, एक ही थंब काफ़ी है वैसे। चलें आगे चलते हैं। <laughs> इसमें देखिए अगेन वापस आए, अब इसमें तीन वेरिएबल्स हैं, वहाँ पे हमने दो की बात की है, अब तीन को कैसे टैकल करना है। जस्ट आपको ये मिल जाए तो आपका कॉन्सेप्ट कंप्लीट है। ऐसे कैसे कि अगर आपने दो वेरिएबल्स है उसको तो देख लिया कि कैसे डील करना है, अगर तीन वेरिएबल्स हैं तो फिर कैसे डील करेंगे, इसके लिए देखिए ज़रा ध्यान से। इसमें देखें सिक्स वर्कर्स, सो पहला आपका वेरिएबल बना वर्कर्स, ठीक है। सो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ वर्कर्स। वर्कर्स कितने वर्कर्स हैं? Six workers. Earning, earning ten thousand and eight hundred. So earning लिख दें यहाँ पे, दूसरा वेरिएबल आपका हो गया अर्निंग का। सो अर्निंग है जी आपकी टेन थाउजेंड एट हंड्रेड। डेज कितने हैं जी आपके? डेज हैं, डेज हैं जी आपके ट्वेंटी। ये तीन वेरिएबल्स हैं। प्रीवियसली हमने दो वेरिएबल्स को टैकल किया, अब तीन को कर रहे हैं। कैसे करेंगे देखेंगे। How much, how much, how much से आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि ये नंबर ऑफ वर्कर्स है। हाउ मच से मुराद होगा अर्निंग। अभी पढ़ा नहीं हमने, आपको अंदाजा लगाना चाहिए पहले ही कि हमने क्या फाइंड आउट करना। हमने अर्निंग फाइंड आउट करनी, सो यहाँ पे एक्स लगा दें, ठीक। विल ट्वेंटी मैन, मैन से मुराद वर्कर्स, ठीक है। सो ट्वेंटी मैन या ट्वेंटी वर्कर्स, तो यहाँ पे लिख दें ट्वेंटी और उसके बाद लिखें डेज कितने आपके पास, एट, एट डेज। अब आपके माइंड में आ रहा होगा कि इसको कैसे सॉल्व करेंगे। इसके लिए आप लोगों को याद होगा, हम मेरा ख्याल है सिक्स सेवन में किया करते थे, आप लोगों को याद आ जाएगा जब हम इसको करेंगे कि वो हमारे टीचर कहा करते थे कि आप इसके ऊपर ये जो एक वेरिएबल है फिलहाल इसके ऊपर आप अपना हाथ रख दें, मतलब इसको गायब कर दें। ये ले मैंने इसको गायब कर दिया, आप इसको छोड़ें।
आप इसको लें ही ना कि ये हमारा है ही नहीं, ठीक है, इसको बाद में देखेंगे। अब इसका एरो तो आपको पता है किधर को लगना है, इसका एरो तो डेफिनेटली नीचे से ऊपर को लगना है, ठीक है, ये तो हमने एरो लगा दिया। अब इसका एरो डिसाइड करते हैं पहले, जैसे प्रीवियसली हमने किया। अब देखिए छः वर्कर्स, छः वर्कर्स कितनी अर्निंग करते हैं, दस हज़ार आठ सौ रुपया। छः वर्कर्स दस हज़ार आठ सौ रुपया अर्निंग करते हैं। अब मुझे ये बताएं, अगर बीस वर्कर्स हैं, वर्कर्स की तादाद बढ़ गई, ठीक है, तो क्या ख्याल है उनकी अर्निंग भी बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी? डेफिनेटली उनकी अर्निंग बढ़ जाएगी। सो इसका मतलब है कि यहाँ पे ये तो ऑलरेडी, अ, जो है ना वो ऊपर को जा चुका था, यहाँ पे वर्कर्स की तादाद छः से बीस हो गई, वर्कर भी इंक्रीज हुए, जैसे वर्कर इंक्रीज हुए वैसे ही उनकी अर्निंग भी इंक्रीज हुई। तो ये कॉन्सेप्ट है जी आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, ठीक है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का कॉन्सेप्ट ये है कि इसके, इसका एरो भी ऊपर को लगेगा। If one quantity increases definitely the second quantity also increases. इसका मतलब है कि ये कॉन्सेप्ट है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। सो, अ, हम इसको एरो ऊपर को लगाएंगे दोनों के। अब इसका तो हमने डिसाइड कर लिया कि इसका एरो ऊपर को लगना है, फिलहाल आप इसको छोड़ दें, ठीक है, अब इसको छोड़ें, ये आपने छोड़ दिया, फिलहाल छोड़ा नहीं, ऐसे लिख लें इसको साइड पे ताकि आपको याद रहे। ये आपका आएगा जी, सॉरी, जिसकी तरफ टेल थी उसने नीचे ऊपर आना था, तो इसको लिखें यहाँ पे, टेल थी आपकी ट्वेंटी की तरफ, सो ट्वेंटी ओवर सिक्स, ठीक है, ये बनेगा आपका इसका। सो फिलहाल मैंने इसको छोड़ दिया। ओके, अब वापस आएं अपना जो पुराना था जिसको हमने पहले छोड़ा हुआ था, अब उसके साथ इसका मैच करना है हमने, उसके साथ इसका कंपैरिजन करना है, कैसे करेंगे देखते हैं। डेज थे हमारे पास ट्वेंटी और एट, मैं यहाँ पे इसको रेज करके दोबारा लिख देता हूँ आपके सामने। डेज थे ट्वेंटी और एट, अब देखते हैं कैसे करेंगे। डेज, डेज ट्वेंटी थे और एट थे, इसका तो ऑलरेडी एरो डिसाइड कर चुके हैं कि नीचे से ऊपर को जाना है। अब इसका डिसाइड करें ज़रा। अर्निंग बीस दिनों में दस हज़ार आठ सौ रुपये अर्निंग होती है, क्या ख्याल है आठ दिनों में अर्निंग इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी, क्या कहते हैं आप लोग? बीस दिनों में दस हज़ार आठ सौ रुपया कमाया जी, आठ दिनों में कितना कमाएंगे, कम या ज़्यादा, क्या कहते हैं? हसन खान ठीक है, बाकी लोग डिक्रीज होगी, ठीक है, डिक्रीज होगी डेफिनेटली, आप लोग बिल्कुल सही समझ रहे हैं। सो डिक्रीज होगी। देखिए बीस दिनों में दस हज़ार आठ सौ रुपया उसकी अर्निंग थी, अब आठ दिनों में कितनी होगी, डेफिनेटली कम होगी। सो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे देखिए पहले दिन थे बीस, बीस से कम होके कितने हो गए, आठ दिन। डेज भी कम हो रहे हैं, जैसे डेज कम हुए हैं वैसे उनकी अर्निंग भी कम हो रही है, ठीक है। सो इसका कॉन्सेप्ट भी है आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, एक साइड कम हो रही है दूसरी भी कम हो रही है, तो इसका मतलब है इसका एरो भी ऊपर को लगेगा। अब कैसे सॉल्व करना है इसको, अब सोल्यूशन का तरीकाकार ये है कि जो एक्स वाला वेरिएबल है उसको तो साइड पे कर लेना, ताकि क्यों उसको साइड पे करने का मतलब यह है कि हमने उसको फाइंड आउट करना है, उसको बीच में भी रखा जा सकता है, इसमें कोई वो नहीं है कि, लेकिन हम इसको साइड पे कर लेते हैं। हम इसको ऐसे कर सकते हैं एक्स ओवर टेन थाउजेंड एट हंड्रेड, ये वाला, ठीक है, इज इक्वल टू आपका ये वाला, आ, ये था जी आपका नीचे से ऊपर, तो ये है आपका एट ओवर ट्वेंटी, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय ये अब आपका दूसरा जो तीसरा चौथा पांचवा दसवां वेरिएबल, ये सारे मल्टीप्लाई होते जाएंगे इसके साथ, एक्स वाला एक साइड पे रह जाएगा। उसको साइड पे रखने का मकसद ये है कि हमने उसको फाइंड करना है, ठीक है। सो यहाँ पे मल्टीप्लाई करें इसको, आ, दूसरा था हमारा twenty over six, twenty over six, ठीक है, ये वाला, ठीक है। आपको पता है नीचे से ऊपर को जाना था एरो, तो एरो की टेल इधर थी, तो इस वजह से हमने ट्वेंटी को ऊपर रखा, देन हेड जिसकी तरफ था उसको नीचे रख लिया। सो इन दोनों को आपस में कैंसिल आउट कर दें, ट्वेंटी ट्वेंटी से कैंसिल, टू थ्री ज़ार सिक्स, टू फोर ज़ार एट, ठीक है। अब इसको आगे आपने फर्दर डिवाइड करना है, ये आपका बनेगा जी x is equal to ten thousand and eight hundred is equal to four over three, four over three. अब ये आपका टेन थाउजेंड एट हंड्रेड इधर डिवाइड हो रहा है, दूसरी साइड पे जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आपका बन जाएगा four over three multiplied by ten thousand and eight hundred. अब इसको आपने फर्दर इसको जो है ना वो डिवाइड करना है, जैसे जैसे डिवाइड होता जाएगा जो भी आया आंसर उसको आपने फोर से मल्टीप्लाई कर देना, तो आपके नंबर ऑफ बल्कि अर्निंग टोटल आ जाएगी कि आठ दिनों की अर्निंग बीस लोगों की कितनी होगी, ठीक है। ये बड़ा आसान सा कॉन्सेप्ट है। आपने सिर्फ यहाँ पे जो नई चीज़ देखी है वो ये दे-, ये देखी है कि अगर नंबर ऑफ वेरिएबल ज़्यादा हो जाए, दो या दो से ज़्यादा हो जाते हैं, मोस्टली FPSC जो है वो इसको पूछता है, बाज़ औक़ात PPSC भी इस बारे में क्वेश्चन पूछ लेता है कि नंबर ऑफ वेरिएबल ज़्यादा करके पूछता है, लेकिन क्योंकि वहाँ पे टाइम शॉर्ट होता है F P S, PPSC में स्पेशली, तो वो इतने ज़्यादा डीप जाके या इतने लंबे कॉन्सेप्ट नहीं पूछता PPSC, लेकिन फिर भी हमें कम अज़ कम तीन वेरिएबल्स तक ज़रूर इसको टेस्ट करना चाहिए, ज़रूर अपने आप को इसके बारे में, इसके बारे में आगाह रखना चाहिए, ठीक है जी। सो नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखें, बल्कि ये मैं ऐसे करता हूँ आप लोगों पे छोड़ता हूँ। A man can work eight hours daily, कितने घंटे, आवर्स कितने हैं जी, आवर्स आपके पास है एट, ठीक है। Finishes a work in twelve days, days कितने हैं, डेज हैं जी आपके बारह। If he work six hours daily, अगर वो छः घंटे डेली काम करता है, how many days will complete, will the same work be finished, वही सेम वर्क आपने कितने दिनों में वो फिनिश करेगा। सो यहाँ पे हम एक्स को रख लेंगे, इसका तो एरो ऊपर को लग जाएगा। अब इसका एरो आप लोगों ने खुद डिसाइड करना है कि इसका एरो हम कैसे लगाएंगे, नीचे को लगेगा या ऊपर को लगेगा, बल्कि इसका आंसर भी मैंने नीचे लिखा हुआ, आप इसको सॉल्व करके इसका आंसर, अ, मैच करेंगे। अगर तो सिक्सटीन आपका आंसर आता है सो डेफिनेटली आप आसानी से आपको समझ भी आ गई है। और आइंदा आप लोग ढूंढेंगे पास पेपर में से कि ये कॉन्सेप्ट time and work वाला कॉन्सेप्ट आए तो हम उसका कुछ करें। सेम कॉन्सेप्ट है जी आपका नीचे, अ पर्सन टाइप थ्री सिक्सटी वर्ड्स, वर्ड्स कितने हैं जी, यहाँ पे लिख देता हूँ, वेरिएबल है हमारे पास वर्ड्स कितने हैं थ्री सिक्सटी।
In four minutes, minutes कितने हैं, टाइम लिख लें, मिनट्स की बजाय टाइम लिख लें, टाइम है जी आपके पास four minutes. How much time, X लगा दे, how much time he takes to type nine hundred words, nine hundred words, ठीक है। इसका एरो तो ऊपर ऊपर को लग गया, अब इसका आपने डिसाइड करना है कि इसका एरो किधर को लगेगा। डेफिनेटली आप बड़ी आसानी से इसको डिसाइड भी कर पाएंगे और आसानी से इसका आंसर भी लेके आएंगे कितना, टेन। ये बड़ी आसान, बड़े आसान से क्वेश्चंस हैं, लेकिन आ, बात यहाँ पे ये है कि आपको वो जो एरो वाला कॉन्सेप्ट है ऊपर लगना है नीचे लगना है, अगर आपको इसकी समझ आ गई है तो आपके लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। कल इंशाल्लाह बात करेंगे कि बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि एक काम शुरू हुआ था, फॉर एग्जांपल घर बनाना था, तो दस मज़दूर काम करते रहे पहले पाँच दिन, ठीक है, पाँच दिन दस मज़दूरों ने काम किया, अगले जो पाँच दिन थे ना उसमें मज़दूरों की तादाद सात हो गई, ठीक। अब बताएं कि कितने दिनों में काम ख़त्म होगा। पहले पाँच दिन तो पाँच लोगों ने कर लिया, अब अगले पाँच दिन जो है वो सात लोग करेंगे, तो बताएं कितने दिनों में वो काम ख़त्म होगा। सो ये इस तरह का जो कॉन्सेप्ट है पार्ट नंबर टू, इसको मैं बोलता हूँ time and work का। ये बेसिक कॉन्सेप्ट था जो आपके सामने रखा है, और कल इसका एडवांस कॉन्सेप्ट है जिसमें हम वो कोई पर्सन आ गया, मतलब आपका काम चल रहा है उसमें आके इंडक्ट हो गया, कोई पर्सन वहाँ से एक्सक्लूड हो गया, इसको मैं कहता हूँ concept of inclusion and exclusion. कोई बंदा आ गया नया तो उससे क्या फ़र्क पड़ेगा, कोई बंदा चला गया उससे क्या फ़र्क पड़ेगा। इंशाल्लाह कल इसके ऊपर बात करेंगे। आज छोटा सा लेक्चर था तो आप लोग इसको देखिएगा, पीडीएफ आपको मिल जाता है, रिकॉर्डिंग भी आपको मिल जाएगी, तो कोशिश कीजिएगा आप लोग इसको सॉल्व करें, और अगर आपसे सॉल्व ना हो तो रिकॉर्डिंग को सुन लें एक दो दफ़ा तीन दफ़ा, डेफिनेटली आपको ये सारा कॉन्सेप्ट आ जाएगा और you will feel, you will feel better कि आपको समझ आ गई है, और इंशाल्लाह ये आपका कॉन्सेप्ट कभी भी क्वेश्चन आएगा तो आप लोगों को ये प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा इंशाल्लाह। सो थैंक यू जी। हाँ, छोटा सा लेक्चर था और कल की जो क्लास मिस की थी उसके लिए माजरत, लेकिन फिर भी रिकॉर्डिंग आपको भेज दी थी, रिकॉर्डिंग आप लोग चेक कर सकते हैं, उसको देखिएगा। वो कॉन्सेप्ट था जी हमारा ट्रेन प्रॉब्लम्स का, वो भी बड़ा मज़ेदार कॉन्सेप्ट था जिसमें दो ट्रेन्स थी, वो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी और इस तरह के दूसरे कॉन्सेप्ट थे। मेरा इरादा था कि मैं आपको लाइव करवाऊं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कल मैं क्लास आपकी नहीं ले पाया, उसके लिए माजरत। तो आज की रिकॉर्डिंग भी, आज का ये जो पीडीएफ है वो भी आपको मिल जाएगा, ठीक है जी। आ, मैंने ज्वाइन का मैसेज किया हुआ मारिया यूसुफ, मे बी आपको लेट मिला है शायद, बाकी लोगों ने सबने ज्वाइन किया हुआ है, मेरा ख्याल आपको मिला नहीं है, तो इसके लिए चेक कीजिएगा, वैसे मैंने सबको किया हुआ। चलिए थैंक यू जी, इंशाल्लाह कल मुलाकात करते हैं फर्दर। अल्लाह हाफिज़।